आपकी दूआउसे मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो फ्रेंज मेरा एक और वीडियो अप्लोड जैसे हो गया है पिछले बार व्लोग में तो आप लोग ने अभी तक व्लोग देखे हैं नहीं अगर नहीं देखे हैं चटे रोजे का व्लोग जो एंगेज पाटे मेरे का वो जरूर देखेगा आपको जरूर पसनाएगा वीडियो पसनाएगा तो लाइक शेयर इंस अस्क्राइब जरूर करना आप सबको सात्वा रोजा मुबारक हो जैसे वीजवल में किचन में आ गई हो तो अभी यहां पर मेरा काम चालो गया जैसे अंडे की बिर्यानी रखी हुए थी और हमने पुरा अफ़तारी बार अफ़तारी बोड़ी सोरी सेरी बाहर से ली करा गयते हैं तो अभी हम सेरी वही कर भाएंगे कीमा है चाय बन रही है और अंडा बिर्यानी भी है तो यहीं सारी चीज़े अज सेरी में खाएंगे आप क्या खाओगे कमेंट कर बात में चाय और अंडा बिर्यानी यो सब कर दाम होने तो मैं ताजुद पढ़ा हूँ तो मेरे यहां पे रिकावर हो जाएगा नमाज भी पढ़ना और ताजुद भी पढ़ना एकन फिर में देखिया पी चाय में ना शक्करेट कर देती हूँ एं जाती हूँ में किचन के बाहर मुझे रात में इतना लेट हो के एडिटिंग करते करते तो बहुत मज़े का व्लोग मैंने पिछला व्लोग अब जरूर देखना चट्वे रोजे का एंगेजमेंट व्लोग जो पार्ट वान है इंशाल्ला पार्ट वी मैं बहुत जल्द डालूंगी क्योंकि अभी पार्ट वी बारी आई नहीं जब आएगी हो भी आज आएगा आप लोगों के लिए तो फ्रेंट अभी है न मैं यहां पर आकर बेट हुए हूँ आपर में इस अदर दस्तर लगा दी हूँ हमी जान अभी उटे है तब में कुमे कपसे उटा रही हूँ उट नहीं रहे बिक मझे सब कर ठॉल सेहरी और नहीं कर रहा है मेरा मैजेक हाना पढ़ेगा पाके का रोजा में रखना है तो इसके तlle V2 कर तोoras को ढईगी हूँ दिन्युंधार या आख मंदारी मस में दूए है बट अधर और बिप करने तक जब तक तो जागना ही पढ़ेगा अभी के लिए तो अम्मी जान आज हो जाएगा फिर अम्मी जान चले जाएगे तो दिखत रहेगे तो एक्जस करना पड़ेगा रूटिंग सब चेंज करूंगी मैं फिर देखते इंशालला तो फ्रेंज अभी मैं यहापर देखिए सेरी खारी हो आपर पाव भी रखे और काजू अलग कीम तो कल हम लोग जो इवेंट के लिए इकदर गहते हैं वहाँ पर मेरी फेवरेट चीज मिलनी थी तो हमने को लेकर आए अब इसे निकाल के रखते हैं मैं फ्रीजर के बाद कि वह फ्रीज हो गया है और इसी के साथ आज मैं फ्रोजन में तन्ने वाली हूँ सीख चीकन चीज कि मैंने को बहुत पसंद लेगो और इसी के साथ में मुझे बोला था कि हमने यहाँ पेना समूसा भी तन्ना और दो तिन रोल पड़ें तो मैं सोच रही हूँ कि अफ्तारी में हमें जाने से इंदा हाउस नहीं है कि लिए मैनेज करना मेरे लिए बहुत मुश्किर है कि लि कि अफ्तारी के फिरम को मैनेज करके बनाते रहें और इधर पहना दूच वाले उसमें रगडा भी है और चिकन ड्रेगन भी है तो वह भी हमनों सब गर्मा लेंगे तो चलो जुगार तो हो गया खाने पेनेगा और अपना फैरी के लिए क्या बनाओगी वह सोच रही हूँ देख्ते के जिए चिकन अगेरा ले अर्स में लेकर आथे आज मैंने लेकराई मार्केब से अधर में फूुट्स मैंस मे कैसी है जब लेकर आगई। pó घुकेः और इसंडी के जिसे क्या हुआँ से और इसे बंडिय है जा था खाये बहुर cuma तो आपने पहलेवसे पाइलने रहें बूले कि फजर के ब thi रह ने थक गए ची तो मेरे प्शिभाय को बसा क्थिती तो मिने क्या जाने किका बसा दिख सेव मुझे करना पड़ेगा मैनेज भी सारी चीज़े खुद करना पड़ता है विकॉज अम्मी जान के बात ही अलग होती है एन आई लव यू ममा सोमज मुझे पता ही नहीं रहता है कि आप मुझे इतनी हेल्प करते हो जब मैं अक्केले रहती हो मुझे बहुत फील होता है तो सा यही सारी चीज़े अभी तो फिलाल मेरे पास एक दो दिन का ही फ्रोजन फूड है अब इसके बाद मुझे हर दिन खुद श्रगल करना पड़ेगा तो जैसे के यहां पर मैंने चिकन चीज सीखता वह तलने वाली थी क्रिस्पी चिकन मैंने भीवंडी से लेकर आई थी और वेट करोगी आप जब आओगे तो फिर हम सारी चीज़े मिलके फिर से बना देगें स्टोर करके रख देगे बाकी रोजे के लिए तो यहां पर है ना मैं देखी यहां पर जो मैं बाते कर रही हूँ यह मेरे शोगर जी की महरवादी है विकास उनके वीडियो के दोराने न सलामत है तो यह सारी चीज़े में को एकजस करना पड़ते हैं अम्मी जान नहीं रहती है शोगर जी नहीं रहते हैं तो गाइस आप लोग देखते हो मैं कितनी मेहनत करती हूँ वीडियो भी बनाती हूँ बात भी करना रहता है और अकेली श्ट्रगल भी करना रहता है कोई नहीं को एता है मोसली लोगों की अम्मी या साथ साथ में रहती है मेरी साथ भी मुझसे दूर रहते हैं मेरी अम्मी जान मेरे पास रहने के बात भी मुझसे दूर चले जाते हैं तो यह मोसली कुछ कुछ रीजन के वज़े से हो जाता है बट ऐसे कोई बात नहीं है मै मेरा फेवरेट है यार भीवंडी का हमने इसके लिए ना अमीजान को बोल दी थी कि जादा लेकर आना तकि मैं दो तीन दिन दिन दगा हूँ विखास भीवंडी जाने होता नहीं है यार एन्वा की तो बात ही अलग है एन्वा के बार में क्या ही एक लवली मेमोरी क्रियेट से हमनों के लिए उसके नाम से हमको इतनी खुशी होती है जो फ्रोजन फूड मैंने फ्रीज में रखी थी चिकन सीख चीजी सीख येस उसको मैं देखिए अंडा फेट रही हूँ और साम जाता है क्योंकि ना आइस नहीं कैचप होता है आप लोग यह बात को इद्दम ध्यान में रखेगा आप इसे वन बन तक ऐसे ही स्टोर कर सकते हो तो मैंने अम्मी जान है ना बचावा ब्रेड़कर्म रखे लाते जो रेड रेड है तो वह वाला है ना मैंने उसको कोट कर दी इओ अच्छी तरीके से आच्छी ठरीके से कोट कर दी हूं मैंने तो अब हिसको हम लोग फ्राइ कर लें यह देखिए और यह जो सी के ना मेरे तमू की फेवरेट है फेवरेट फेवरेट सी के यह और उसे तो सबसे ज्यादा पसन है यह सी कितना भी जल्दी काम करो न तो बहुत दिक्कत जाती है टाइम हो जाते है असर पढ़ने के लिए और मोस्तिन असर पढ़ने के लिए लेटी हो जाते है बट मैं जल्दी जल्दी काम करी है न मैं आपको क्या बोलू इतना तो टेंचन नहीं रहते है यार अम्मी जान रहती है न तो वह न मुझे फ़र अफ्तारी हो हैंडल कर लेते मैं नमास बदते हूं जाड़ू पोचा सब कुछ कर लेती हूं अम्मी जान सारी सारी चीजे मेनेज करती है इसे के साथ सो फ्रेंज अभी मेने तमेम से दूद वगेरा मंगा दियो तो चलिए फालूदा बनाने का अब टाइम भी हो रहा है जलेली करने काम तो अल्मस्ट होई गया थोड़ा सा बाकी है तो वो भी कर रही लेंगे अम्मी जान नहीं रहते ना यार यही बड़ी दुखों की बात हो तो अभी चलिए दूद का बनाते हैं फालूदा आज पियेंगे फालूदा भीवंडी वालों का वेकि भीवंडी में कल गई थी तो फालूदा वहां से लेकर आए हमने तो और वहां का फालूदे की क्रेविंग ना बहुत अलग ही रहती है मालूँ बहुत मज़ेकी रहती फालूदा आए देखिए कलरी देखिए लुक देखिए कितना मज़े का है न तो अभी बनाती हूं मैं मस फटा फट और नमास पढ़ती हूं असर का टाइम हो रहे हैं तो अभी यहां पर है न मैं आ गई हूं कीचन में कीचन में आ गई वापस से मैं तो मैंने जैसे बोले इससे बनाना है तो फालूदा बनाने के लिए में रूफ दूझ दूझ थे मुझे भी नहीं तक आप पड़ता हूं फाइनली ऑं मिल गया है तो रूफ दाल रहे ऑप लोदे में और फालूदे के जान पर रूफ दही होती है पिर इसके बाद में सारा दस्तर का नहाने अध कायल तमीम कोई भी लगाता है अज मेरी रुड़ी की तमीम बजार गयता सामन लाने एन मिकायल आपवेसली सो रहाता सारी चीजों को मैं अरेंज कर रही थी और आप जैसे आज दस्तरकान देखोगे तो आप लोग भी मेरी अम्मी को ज़रूर मिस करोगे तो एक अम्मी रहती हम लोग मा बच्चे हम लोग दस्तरकान पर बैठ गए अम्मी जान को मिस करें कि अम्मी जान की सीट खाली है कोई बात नी हमी जान तो जल आजाएगे इंशाला हमी जहां भी रोजा खोल रहे हमको पता है अल्लाद अम्मी जान का साया मेर्शे हमें से सलामत होगे आमी तो अब रोजा खोलते रोजे का वक्त होगे तो चलिए इस व्लोग को लगाती में यही पर फुल स्टार तो आपने अभी तक एंगेजमेंट का व्लोग देखे है नहीं देखे नहीं होगे तो जाकर जरूर देखना बहुत ही प्यारा ब्लोग बनाई हो मेरे भाई की एंगेज खाला जन के वहां से भी अफ़तारी आए थी साबोदानिक वड़ा चट्नी मेंद वड़ा दाल वड़ा और मेरी अफ्तारी में चीजी सीख क्रिस्पी चिकन रोल क्रीड़ चिकन समूसर खजूर और फ्रूट में ता वाटर मेलेन और बनाना और इसी के ता जूस प्लीज जल्दी से जल्द सब्सक्राइब करें और जो पुराने हमेशा जुड़े रहें बेल आइकन को हीट जरूर करेगा तो आप से लेतियू में फुल स्टॉप और चलिए इबादत करते हैं नेक्स व्लोग में मिलेंगे आप से आप लोग अपना ध्यान रखिएगा और बहुत सारी हम लोगों के लिए दुआई भी करिएगा